हलो फ्रेंट कैसे हैं आप सब तो आज में आई हूं कानपुर की रोड साइड नर्शरी यह नर्शरी आपको कानपुर में हमीरपुर रोड में मिल जाएगी और यहां का जो प्राइज है वो काफी अच्छा है और जो यहां के प्लांच का कलेक्शन है वो भी काफी हल्दी है और अच्छा है जदि आप भी कानपुर में रहते हैं तो आप इस नर्शरी का विजिट कर सकते हैं तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इन गुलाब के प्लांच से तो यह एक पांच इंच के पॉट्स में लगे हुए हैं आप देख सकते हैं और यह हाइब्रिड गुला हैं यह पॉली बैग में लगे हुए हैं यह हाइब्रिड चमपा है इसलिए इनका प्राइज है वह 120 रुपीज है आप देख सकते हैं कि इतने हेल्दी प्लांच हैं तो यह है रजनी गंधा के प्लांच और इनका प्राइज है वह मात्र 20 रुपीज है और इनमें अब के लगे हुए हैं और यह प्लांच प्लांच देख सकते हैं तो यह मधुमालति के प्लांच हैं यह प्लांच है और इनका प्राइज है वो 120 रुपीज है ये अलमानडा है ये भी पॉर्च में लगे हुए है और प्लांस आप देख सकते कितने हेल्दी है तो उनका भी प्राइस 120 रुपीज था और ये है एक जोरा तो ये सब 80 रुपीज में थे और ये किसमर्ट्री है जो छोटे प्लांस है वो है 80 रुपीज के और जो बड़े प्लांस है वो है 120 रुपीज के एरिका पैम भी आप देख सकते कितने हेल्दी है और ये भी मात्र 120 रुपीज में है और ये पॉली बैग में लगे हुए है आप प्लांस देख सकते हैं कितने बड़े हैं और हेल्दी भी है तो सारे ही प्लांस आपको 120 हुए हैं और इनको जमीन में ही गार दिया गया है ताकि जो प्लांस है वो खराब नहों तो आप देख सकते हैं यह देशी वैराइटी के गुलाब हैं जिसो यह आपको जो बड़े हैं वो 80-100 रुपीज में मिल जाएंगे और जो छोटे प्लांस है वो आपको 20-50 रुपीज म आपको एक प्लांस मिल जाएगा और देखिए यहां पर सारे गुलाब के प्लांस है तो बहुत अच्छी नर्श्री है फ्रेंड मुझे तो यहां पर आकर बहुत अच्छा लगा और आप भी विजिट कर सकते हैं और देखिए यहां पर यह हैं गिलाडिया के प्लांस और य यह है आमला का प्लांस जो कि इनका जो प्राइज है 120 रुपीज है आप प्लांस देख सकते हैं बहुत हेल्दी है और यहां पर यह बेला के प्लांस है जिनका जो प्राइज है वो 50 रुपीज था मात्र ये ठूजा की प्लांस है जिनका जो प्राइज है वो 50 रुपीज था और यहां पर ये है सिंगोनियम तो इनका जो प्राइज है वो 20 रुपीज है और ये पॉली बैग में लगे हुए हैं काफी हेल्दी प्लांस है और ये समी की प्लांस हैं कि बड़े पॉट्स में लगे हुए हैं और इनका प्राइज भी 180 रुपीड है तो काफी हेल्दी प्लांस है और पॉली पॉट्स में लगे हुए हैं और यह सब जितने भी प्लांस आप देख रहे हैं यह पॉली बैग में लगे हुए हैं यह तुलसी के हैं तो यह सारे ही प् तो यह जो आपको दिख रहे हैं वो सारे ही प्लांस आपको 10 रुपीज में हैं जितनी भी यहाँ पर लगे हुए हैं यह सारे ही प्लांस 10 रुपीज में हैं बाकी यह साइकस की वेराइटी है और देखे यह है हरसिंगार तो इसका प्राइज भी मात्र 10 रुपीज है यह छोटे प्लांस छोटे पॉली बैग में लगे हुए हैं और यह यह भी 10 रुपीज में हैं तो यहाँ पर भी तुलसिया है तो वो भी टैन रूपीड में है और यह सारे ही आप जितने भी देख रहे हैं मेक्सिकन पिटूनिया और नाइन ओक लॉक यह सारे ही प्लांस आपको टैन रूपीड में मिल जाएंगे और यह अपराजिता का प्लांस है यह भी टैन रूपीड है तिकोमा का प्लान जो प्लान से वह 120 रूपीज के हैं और यहां पर यह है डाइफन बेचिया जिसका प्राइज भी साइद 150 रूपीज था और यह देखिए फ्रेंड इसका मुझे नाम नहीं पता है पर जो इनका इन्होंने प्राइज बताया है वह यहां पर यह है यह निवो के प्लांस हैं यह भी एक्ति रूपीज में थे तो देखिए यह सारे बड़े प्लांस है और यह यहां पर आप देख सकते हैं यह पॉट्स में लगे हुए हैं यह hanging planter में बहुत सुन्दा लगते हैं और यह एक जोरा के कुछ plants रखे हुए हैं और यहां पर आप देखेंगे कितने बड़े बड़े कड़ी पत्ते के प्लांट हैं और यह मात्र सिस्टी रुपीज में है तो मुझे तो यहां का इनका यह प्राइज बहुत अच्छा लगा और यहां पर यह है क्रोटन का कलेक्शन तो आप जिस तरीके का लेंगे सब छोटे हैं वो 50 से लेके 100 रुपीज में हैं और जो बड़े प्लांट हैं वो 100 से लेके 200 के आज़ पास हैं तो आप देख सकते हैं कलेक्शन बहुत ही खूपशूरत है और यह ड्राइकना है जिसका प्राइज 120 रुपीज है और यह एगलोणीमा है जिसका प्राइज 200 के आज़ पास था और यह सारे ही मोगरा के प्लांट है जिनका प्राइज मात्र 20 रुपीज था तो काफी हेल्दी प्लांट हैं और यहां पर भी एरिका पैम है जिनका प्रैस 120 रुपीद है तो यहां पर यह सारा गुड़हल का कलेक्शन है और डाइफन बेचिया की वेराइटी है तो डाइफन बेचिया जो आपको पॉट्स में लगे हैं वो उनको